वर्म वेलकम दियर स्टूदेंट्स एलेक्रोमगनेटिक इंडक्षिन यूनिट फॉर एन प्लस टू उसका टॉपिक बेटा करेंगे फैरडेज लॉग और आज ही उसकी डेरिवेशन भी होगी वेरी इंपॉर्टेंट कॉस्चन थी टू फाइव मार्क्स आता है और साथ में तोड़ा सा डिस्क इन होगा लंजी लॉग का मैं तो फैरडेज लॉग जो है वडेसिकली इलेक्रोमेगनेटिक इंडक्षिन के लिए है electromagnetic induction means अगर हम current को induce कर पाएं induction मतलब कुछ अंदर से create कर देना कुछ अंदर से ही बना देना electricity हम induce करेंगे एक coil के अंदर electricity उसके अंदर से ही बना देंगे बिना किसी बैटरी की help से by using magnetic field इसलिए नाम है electromagnetic induction तो चलिए पहले मैं आपको दो experiments दिखाता हूँ जिस से आपका faraday's laws वाला जो part है कि laws है क्या क्या वो directly आपको justify हो जाएंगे आप मान जाएंगे कि सर ने जो बोला है वो बिल्कुल ठीक है तो experiments में क्या है एक अपने पास है galvanometer galvanometer को हमने एक coil से connect कर रखा यह coil है coil मतलब एक enameled wire को एक copper का wire है उसके उपर बहुत ही पतला सा coating है तो उस wire को हमने circular turns में wind करके और इसके जो दो connection है यहाँ पे नज़रा रहे हैं बड़ा देखता हूँ अगर होता है तो जूम हो जाएगा इसके जो दोनो ends है ना वो galvanometer के negative और positive terminal के साथ हमने जोड दिये हैं बीच में यहाँ पे एक switch लगा हुआ है experiment का नाम है Faraday's law अगर उपर की तरफ करेंगे switch को तो यह galvanometer से connect हो जाएगा क्वायल और अगर इसको switch को नीचे कर देंगे तो यह light emitting diode LED दो light लगी हुई है यह उनसे connect हो जाएगा लाइटों से और यह जो yellow color का नज़रा रहा है पिस यह है बटा एक magnet तो magnet को जब तक हमने क्वायल के with respect to stationary रखा उतनी देर यहां पे कोई deflection नहीं आया जितनी देर क्वायल और magnet के बीच में कोई relative motion नहीं है क्वायल भी खड़ी है magnet भी खड़ा है तब तक galvanometer में कोई deflection नहीं है तो अब हम देखते हैं कि अगर हम magnet को बाहर निकाले या अंदर की तरफ लेके जाएं दो तरह से करके दिखाऊंगा एक बार slow करूंगा slow में आप deflection नोट करना किदर को आई तो कुछ point जो नोट करने वाले हैं वो बता दे रहा हूं आपको साथ साथ में जब magnet को हम बाहर की तरफ निकालेंगे मान लीजिए ये south pole है अंदर की तरफ magnet का north pole है तो जब magnet का north pole coil से बाहर आएगा नोटिस करना deflection का direction क्या है pole बाहर आया deflection बेटा थी left hand side को pole को हमने बाहर खींचा deflection right को आया अब इसी north pole को अगर अंदर लेके जाते हैं मैंने गलत बोल दिया मुझे लग रहा है दुबारा चेक करते है pole जब बाहर को आया तो deflection was towards left चलिए अब सही बोला मैंने अब जब इसी pole को अंदर की तरफ लेके जाएंगे तो notice करना direction of deflection क्या आता है okay means जब pole जो है वो बाहर की तरफ खींचा जाता है तब deflection का direction अगर left को है तो वही north pole जब इस क्वाइल के अंदर जाएगा तो direction of deflection right को हो गया पहलो तो यह important point था दूसरा आपने size of deflection देखना फिर से बेटा दुबारा मैं on कर रहा हूँ वीडियो को size of deflection notice करिए deflection बहुत ज्यादा नहीं है थोड़ा सा है अब मैं इसी magnet को तेज move करूंगा चेक करना ज़रा यह slow motion था magnet को एकदम से बाहर खींचेंगे अगर सी यह coil हो गया बेटा यह दो यह coil हो गया आपके सामने और यह दो terminals है जिनको हमने coil से connect कर रखा है और galvanometer है when magnet is moved slowly check the size of deflection it is small if the same magnet is moved fast check it same magnet is being moved fast the size of deflection has increased now we have shifted the switch to LED light emitting diode now connection is no more with the galvanometer अब जो इस coil का connection है वो इन दो light emitting diodes के साथ हो गया है तो जैसे ही इस magnet को slow move करेंगे तो कम volt बनेंगे कम volt पे ना यह light नहीं जलती अभी अंदेरा करके दिखाऊंगा और अगर हम इस magnet को fast move करेंगे तो इन में से एक में light जलेगी एक में रीजन बिंग जो light meeting diode है ना उसमें एक खास direction में ही current चलना चाहिए इसमें आपने direction में बटा light on होती है तो एक टाइम में एक LED ही on होगा बट वो एक LED ही क्यों चलेगा या एक ही direction of current क्यों चाहिए वो हम discuss करेंगे अपने last chapter of 10 plus 2 physics electronic devices में अभी उसकी tension मतलो अभी सिर्फ यह देखो कि जब इस magnet को मैं slowly move करता हूं तो diode में light नहीं आती अगर मैं इसको तेज move करूंगा तो इसमें light आएगी फिर मैं इसकी polarity change कर दूंगा अभी north pole नीचे है अगर south pole नीचे कर देंगे बेटा और same motion से फिर current का अगर हमने north pole अंदर रखा हुआ इसको magnet को suddenly हमने बाहर खीच लिया तो इन में से एक diode on होगा अगर हम इसका polarity reverse कर देंगे magnet का तो फिर दूसरा diode on हो जाएगा तो अब चलते हैं एक पर अंधेरा करते हैं पहले डार्क हो गया अब डार्क में क्योंके light तभी जजर आएगी ना आपको इसलिए अंदेरा कर दिया देखते हैं अब क्या होता है मैं दोनों तरह करके दिखाओंगा इसको fast करूंगा magnet को और एकपस slow move करूंगा क्योंके fast move करने पे जैसा कि आगे law में आएगा फैरडी जो में fast move करने पे ज्यादा वोल्ट बनते हैं जब रेट ऑफ चेंज ऑफ मेगनेटिक फ्लक्स ज्यादा हो जाता है लास्ट लेक्चर में मैं वीक पड़ जाएगा क्योंके magnet दूर चला गया दूर से effect कम आएगा magnetic field lines का number कम हो गया that means जो फ्लक्स है वो decrease हो गया and accordingly जो change in magnetic flux जब तक आता रहेगा वोल्ट बनते रहेंगे हाँ अगर मैं magnet को fast move करता हूं उस case में जो rate of change of magnetic flux है वो बहुत ज्यादा होगा वोल्ट भी ज्यादा बनेंगे वोल्ट ज्यादा बनेंगे तो light अच्छी जलेगी स्लो मूव करूंगा तो उतने वोल्ट बनी नहीं पाएंगे कि light on हो जाए चलिए verify करते हैं experimentally magnet को fast move किया check करो magnet is being moved fast again see fast move किया light आई अब slow move करके देखते हैं slow move करने पे अभी slow move करना है देखो slow move करने पे light नहीं जली बिटा क्योंकि अब उतने वोल्ट नहीं बन पाए जो light को on कर देंगे suddenly move करेंगे तो light on होगी polarity change कर देंगे magnet की तो दूसरी light जो है उसमें current का डिरेक्शन सही हो जाएगा जो चाहिए था हमें कि सी हां वीडियो में थोड़ा से एक फ्रेम रेट पर सेकिंड का चक्कर होता है तो कई बार light जो है ना उस फ्रेम में नहीं आ पाती यह वाइस को मैंने ज्यादा पता होगा फ्रेम रेट पर सेकिंड तो 25 है कि 30 है कि 60 है 60 फ्रेम पर सेकिंड पर बनाएंगे वीडियो तो फिर दोनों आपने देख लिए अब हम आते हैं फेरेडेज लॉस पे तो पहला लॉ है वेनेवर देर इस अचेंज इन मेगनेटिक फ्लक्स लिंक्ट विद अ सर्केट लिंक्ट विद अ क्वाइल लिंक्ट विद अ क्लोज लूप क्नुक्टिंग लूप तो उसमें एक EMF एक potential difference developed हो जाता है और अगर सर्केट क्लोज हुआ तो एक current भी चलेगा and that current is called induced current और EMF को बोलते है induced EMF so law goes like this whenever there is a change in magnetic flux linked with a circuit and EMF coil भी लिख सकते हैं आप and EMF और एक induced current जो है circuit में चलेगा लेकिन आपने ये भी देखा कि अगर magnet को हम stop कर दे याने की flux में change आना बंद हो जाए तो वो pointer नहीं चलता कुछ चीजें होती है न जैसे आपने एक तवा जो है चपाती बनाने वाला गर्म कर लिया तो ऐसा तो नहीं कि gas बंद करते हुँ ठंडा हो जाता है तो उसका जो heat है वो बाद में भी काफी देर तक रहता है यहां पर ऐसा नहीं है जैसे ही magnetic flux का change आना बंद हुआ induced EMF induced current दोनों गायब हो जाएंगे तो यहीं है second law induced EMF जो है it would last only as long as the magnetic flux is changing magnetic flux में change आना बंद हो गया तो बेटा induced EMF और circuit अगर closed है तो induced current दोनों बंद हो जाएंगे last point number three यह आपको मैं अभी वे समझा रहा था जब हम magnet को fast move करते हैं तो magnetic flux में जो change है वो तेजी से आता है जैसे जो athlete बेटा एक 200 meter race में fast दोड़ेगा उसका वो ही distance जल्दी कमर हो जाएगा कम time में cover हो जाएगा उसी तरह से magnet को अगर fast move करते हैं तो magnetic flux में जो change है वो थोड़े time में आ जाएगा तो हम बोलेंगे rate of change of magnetic flux ज्यादा है ज्यादा है तो उस case में induced EMF भी ज्यादा होता है मैं आपको एक practical life का example भी देता हूं इसके लिए जो अपना तो induced EMF produced by the coils in the generator scooter में भी एक coil का set लगा हुआ है और जब scooter का engine start कर देते हैं तो उसके rpm revolutions per minute अगर बढ़ जाते हैं तो magnetic flux जल्दी जल्दी चेंज होगा तो आप में से बहुत सारे बच्चों ने ये अब्जर्व किया होगा कि अगर हम scooter का accelerator गुमाएं उसके rpm increase कर दे तो rate of change of magnetic flux बढ़ने से ज्यादा वोल्ट बनेंगे और scooter की जो headlight है motorcycle की headlight वो bright हो जाती है यह बहुत सारे बच्चों ने experience किया हुआ है which is proof for my third law that magnitude of induced EMF ज्यादा वोल्ट होंगे तो current भी ज्यादा जाएगा ज्यादा current जाएगा तो पावर ज्यादा मिलेगी बल्ब को is directly proportional to rate of change of magnetic flux तो यह तीन तो हो गए loss और लास्ट वाले को हम mathematical लिखते हैं अब और इसी को आज हमने derive भी करना है तो induced EMF is directly proportional to rate of change of magnetic flux कई बार यहाँ पर बुक्स में न भी लिखा होता है 5B मतलब magnetic flux क्योंकि पीछे हम discuss कर चुके हैं electric flux also ओके यह minus sign क्यों है अभी समझाता हूं उसके लिए एक और लौ है called Lange's law तो constant of proportionality k आएगा लेकिन यह सारे parameters check करने के बाद it was found कि जो k की value है वो 1 रहती है k turns out to be 1 तो आप सीधा लिखेंगे induced DMF equal to minus d5 by dt मान लो flux 51 से increase होके 52 हो गया in a time duration of t तो directly भी लिख सकते है मेटा आगे minus sign लगाना है minus sign का reason आपको बताया that is due to Lange's rule अभी समझा रहा हो कि Lange's rule क्या है okay k का value जो है और k का unit जो है हमने ये बाकी जो है na EMF flux और time इनका unit जो है वो कुछ ऐसे choose किया ताके k का value 1 आ जाए तो k का value in future हमें नहीं use करना है k को one put कर देना है चलिए अब Lange's law पे आते हैं और Lange's law का जो basic purpose है वो है कि direction of induced EMF induced current कि दर को होगा चलिए तो एक काम करते हैं ये बेटा एक magnet है मैंने diagram knowingly three dimension बनाया है आप भी जब note down करेंगे तो इसको 3D ही note करेंगे इस तरफ आपने जो face है visible दखाना magnet का और इस तरफ वाला face जो है वो छुप जाएगा वो नहीं दिखेगा और ये आपके पास एक connecting ring है रिंग का ये जो lighter side है ये आपकी तरफ है हमारी तरफ और ये जो black वाला portion है ये पिछली तरफ है ओके इधर से बेटा हमने observe करना शुरू किया ये n क्यों लिखा हो बताता हूँ अभी समझाता हूँ बेटा आपको जब ये magnet towards the loop move करता है magnet गया towards the loop तो बेटा दो पॉसिबिलिटीज है देखो ये तो पक्का हो गया कि करन्ट चलना है अगर तो बेटा करन्ट चला इस direction में पोज कर लेते हैं अभी कि करन्ट ऐसे चला दो ही possibilities है या इस बन्दे को पूछें कि करन्ट कि इदर को चला तो ये बोलेगा कि करन्ट मुझे दिखा ये clockwise direction में चल रहा है ऐसे दिखेगा इस बन्दे को अगर मैं ऐसा करन्ट मार्क कर दो clockwise करन्ट से अगर हम राइट हैंड रूल यूज करें राइट हैंड की जो fingers हैं उनको हम रखें करन्ट के along और जो थंब है वो दिखाएगा आपको direction of magnetic field और magnet के poles भी बताएगा कि ये जो magnetic dipole है इसका north pole किदर बनेगा करन्ट चल रहा है ऐसे करन्ट को आपने right hand की finger से ये nail हो गए finger से दिखाना है तो thumb जो है वो direction of north pole दिखाएगा तो इस side बना north और इधर बन गया सौचने की बात है अगर इधर साउथ पोल बन गया ये north और south तो attract करेंगे तो ये magnet खुद ही खिंचा चला जाएगा तो ये तो अच्छी बात हो गई बेटा magnet खुदी खिंचा चला गया और बेटा करंट भी बन रहा है उससे तो ये ring जो है ये magnet को खुदी खिंच रहा है उसके कारण करंट भी बन रहा है बट ये तो फिर बेटा जो बाकरा डैम हमने लगाया या दुनिया के जितने भी डैम वो सारे फेल हो जाएंगे फिर तो आपको अपने गर की बिजली गर का एसी चलाना है तो कुछ नहीं करना आपको एक ring चाहिए और एक magnet चाहिए magnet को थोड़ा सा कुछ मार के छोड़ देना आगे ये ring अपने आप खिंच लेगा बिजली भी बना के देगा एसी भी चलाएगा सब कुछ चलेगा तो बिजली बेटा फ्री की नहीं है हमें उसका बिल पे करना है रीजन ऐसे नहीं बनती अपने आप नहीं बनती यह जो conservation of energy वाला लौ है वो तो फेल हो जाएगा very simple energy अपने आप बननी शुरू हो गई बेटा फिर हमें कोल की जुरूरत नहीं पड़ेगी फिर electrical train को हमने बिजली देनी क है हम उसमें भी ऐसा ही एक system लगाएंगे एक magnet लेंगे और एक क्वाइल लेंगे वो train अपनी खुद बनाएगी खुद ही चलती रहेगी कोई पैसा देने की जुरूरत नहीं है टिकट लगेगा नहीं नहीं ओके सो यह जो हमने ड्रॉ किया यह गलत है यानि current का direction यह नहीं हो होगा तो देट मींज दो ही direction possible है इससे उल्टा होगा उल्टा होगा तो मैंने ट्रॉ किया था इदर से देखने पे clockwise तो actual में यह इदर से देखने पे दिखेगा anti clockwise क्रंट का direction ऐसे रहेगा क्रंट का direction ऐसे रहेगा मैंने पहले यहां पे south pole दिखा दिया थो तो यहां पे actual में north pole बनेगा और इदर बेटा south pole बनेगा यानि यूं कहो कि इस बंदे को दिखेगा कि यहां पे north pole बन रहा है तो north का लिखेंगे आप n और n के दोनों side पे draw कर देंगे arrow और वो जो arrow जिदर को बेटा point कर रहे हैं वही है direction of induced current तो basically इस magnet के motion को चाहिए magnet इस loop के पास में आए चाहे इस से दूर जाए इस magnet के motion को induced current ने oppose करना है बना चलने से रोकना है अगर magnet पास में आ रहा है तो यहां पे north pole बन जाएगा तांकि इसको repulsion मिले और अगर magnet इस से दूर जाएगा वो भी अभी अभी आपने देखा ना जब magnet बेटा coil के अंदर को जा रहा था तब deflection जो है वो आई left hand side को जब हमने magnet को बाहर की तरफ कीचा पिछले वीडियो में जिनको doubt है दुबारा फिर पीछे करके देख लेना जब magnet को हमने बाहर कीचा तो deflection जो है वो हो गई right hand side को यानि deflection क direction reverse हो रहा था तो जब magnet पास आएगा तो यहां पर नॉर्थ पोल बनेगा यही magnet अगर दूर जाएगा इस magnet को हम इस loop से दूर खीचें दूर खीचें तो बेटा यह इसको पीछे जाने से भी रोकता है पीछे जाने से कैसे रोकेगा नॉर्थ पोल को यहां पर एक south pole develop हो जाएगा वो इसको magnet को attract करेगा जैसे friction होती है ना एक box को हमने अगर एक surface पे रखा अगर आप इदर को push करना चाहते हैं तो friction बेटा left hand side को हो जाती है इसी box को अगर आप अपनी तरफ pull करेंगे left को तो बेटा box पे friction जो है वो right को हो जाती है उसी तरह से है इस magnet की motion को जो induced current है उसने oppose करना है दुबारा फिर देख लो बेटा एक बार जब यह magnet पास आएगा तो यहाँ पे एक north pole बन जाना इसकी motion को repel करेगा आने से रोकेगा इसको यही magnet जब हम ring से loop से बाहर खीचते हैं तो north pole को पीछे जाने से रोकता है attraction of a south pole developed तो यहाँ पे आपने S लिख देना है और S के बेटा दोनों side पे arrow draw कर दीजिए वो direction of induced current होगा तो यहाँ पे arrow इदर को आ रहा है यहाँ पे arrow उपर को जा रहा है तो यह हो गया direction of induced current तो जैसे ही magnet towards a loop move करेगा या away from a loop move करेगा तो आपने magnet की motion को oppose करने के लिए जो भी pole बनना चाहिए वो pole वहाँ पे develop कर देना और उसका pole का N.A.S. जो भी लिखोगे ना उसके दोनों ends पे arrow mark कर देना सीधा सीधा आ जाएगा direction of induced current एक case और करके देखते हैं माल लो यहाँ पे south pole होता नौर्थ की जगह फिर इस person को पूछें के बताओ भी current किदर को induced होगा तो south जब pass आएगा तो pass आने से रोकना है south को pass आने से रोकेगा south pole repel करेगा तो s डाल देना यहां पे तो current का direction s के जो arrow है ना उदर को होगा यानि की ऐसे होगा ऐसे होगा means अगर मैं यहां से देखूंगा तो मुझे current दिखेगा clockwise direction में दुबारा फिर एक बार बोल रहा हूं reminder दे देता हूं galvanometer बाहर की side है हमारी side है यह जो side है यह back side है black वाली back side पीछे और यह वाले side आगे हमारी तरफ है तो अगर south pole जाएगा इसके पास तो यहां पर एक south pole बन जाना है और direction of induced current इदर से दिखेगा वो clockwise direction में दिखेगा अगेन अगर इस south को हम पीछे खीचेंगे तो south को पीछे जाने से रोकेगा north pole उसको attract करेगा तो n के along बेटा arrows mark कर देना तो यहां से देखने पर यही current जो है वो आपको दिखेगा anti clockwise direction में तो थोड़ा सा IQ अपना use करना है सोचो कि आप यहां से देख रहे हों तो आपको कैसे दिखेगा तो current दिखेगा anti clockwise direction में तो यही अपना है lenses law lenses law का statement यही है कि जो induced current है induced EMF जो develop होगा वो अपने cause को oppose करता है यानि जिस कारण से यह voltage यह current induced हो रहा था उसका जो reason है यानि की magnet का motion है यहां पे तो उसको यह induced current है वो oppose करता है उसको चलने से रोकेगा magnet को that is lenses law तो अब law पे आते हैं यह सारे diagram तरह मैं एक काम करता हूँ आपने यह नौर्थ यह जो magnet है इसको सब्सक्राइब पीछे शिफ्ट करके ड्रॉ कर देना यह वाला ठीक बना हुआ है यहां पे आपने पीछे खींचा था इन magnets को पीछे करके ड्रॉ कर देना वीडियो को पॉस करके इन magnets को आपने आगे को पुश किया था बंदा आप यहां पर अगर नहीं शकल बना पाते ड्रॉइंग अच्छी नहीं है तो यहां पर observer लिख लेना बस बहुत है तांके आपको जो पढ़ेंगे नोट्स दुबारा द सद्सक्राइब करके अश्राइगंट को यहां ड्रॉ करके अट्स दिना rightसाइड को कि मैगनेटि तू वर्ड्स दक्राइव जाने वाला है इन इन पर एरो देना पीछे को कि यह मैगनेट जो है वो क्वाइल से अवे मूव करने वाला है तो आपको डियागरम सही समझाएगा क्योंकि मुझे समझाने के लिए अनिमेट भी करना पड़ता है चलिए अब है लैंजिज लॉग तो लैंजिज लॉग बहुत सिंपल मैंने बे तब भी बन जाएगी अगर हम पिछले रिंग में यहां पर एक कट मार दे मेटा तांकि यह रास्ता पुरा बंद ना हो वोल्ट तब भी बनेंगे इंड्यूस्ट एम एफ तो रहेगा बर रास्ता क्लोज होने के कारण इंड्यूस करंट नहीं चल पाएगा तो करंट चलने के लिए सर्केट मस्ट भी क्लोज तो यह कहता है डायरेक्शन ओफ इंड्यूस्ट एम एफ इंड्यूस्ट एम एफ तो बनना ही बनना है अगर सर्केट क्लोज है तो इंड्यूस्ट करंट भी लिख सकते हैं उसका डायरेक्शन ऐसे रहता है तांकि वह अपने कॉज को चें रूल के लिए कभी कभी कोश्चन आ जाता है प्रूव दैट इस इन अकॉर्डेंस विद प्रिंसिपल ऑफ कॉंसर्वेशन अफ एनर्जी प्रूव करना बहुत असान है आपने देखा कि मैगनेट का अर्राइवल मैगनेट का डिपार्चर अभी अभी आपने देखा ना कि अ अगर आपने लेक्टिसिटी प्रोड्यूस करनी है बनाते जाना है बनाते जाना है तो आपको मैगनेट को कंटिनूसली मूव करते रहना पड़ेगा तो मैगनेट को कंटिनूसली मूव करने के लिए आपको ना कुछ फिर वर्क करना पड़ेगा जैसे फ्रिक्शन मोशन को oppose करती है, oppose करती है, तो फिर friction को overcome करने के लिए you would have to do some work, यह अभी बाद में बताऊंगा कि primary coil जो है, secondary coil क्या है, यह इस point पे बाद में आते हैं, अभी मैं आपको सिर्फ बताता हूँ कि इसका proof क्या है, कि Lange's law जो है, वो in accordance with principle of energy work करता है, एक आगे जाके और topic आएगा, अभी line up note कर लो, बाद में समझाएगा primary coil, secondary coil क्या होती है, ओके, यह diagram ड्रॉ करेंगे बेटा, यह diagram वैसे three dimensional diagram है, but being drawn in two dimensional plane, काफी सरे books ने एक convention यूज की है, क्योंकि हमें पता नहीं कि कौन सा part हमारी side पे है, और कौन सा part back side में है, तो यहाँ पे situation को सही समझने के लिए, जो dotted line है, dotted line, वो पिछली side है, और front में आपकी side पे यह thick line है, थिक हमारी side पे, dotted पिछली side पे बिटा, तो जब magnet को pass लेके आएंगे coil के, तो current चलेगा अगर उपर से देखेंगे in anti-clockwise direction, उपर से देखेंगे तो, यहाँ से देखेंगे observer अगर उपर होगा, तो current का direction होगा anti-clockwise, और इसी north pole को अगर मैं पीछे खुचता हूँ, तो उस case में current का direction reverse हो जाएगा, तो वो ही right hand रखके देखेंगे जब आप draw भी कर देता हूँ थोड़ा सा, जैसा बनता है mouse से, right hand की fingers को आप रखेंगे along the direction of current, यह बेटा मैंने fingers draw कर दी, यह आपके nail हो गए, right hand, और thumb जो है वो उपर की और point करेगा, समझगे होंगे, right hand का, कुछ ऐसा बनेगा, current जो है उपर से देखने पे anti-clockwise direction में है, मैंने current के along कर दिया fingers को, तो thumb जो है वो north pole को दिखाता है, तो north pole बनेगा उपर की side, यहाँ पे current हो चुका है, उल्टा, current इदर को चला, तो उपर south pole बनेगा, तो magnet जब नीचे आ रहा था, तब यह north-north repel करेंगे, magnet का नीचे को आना oppose होगा, जब इस magnet को पीछे लेके जाएंगे, वापिस, तो यहाँ पे south pole बन जाएगा, south pole इस north pole को नीचे खीचेगा, यानि की जाने से रोकेगा, तो magnet का आना, magnet का जाना, दोनों oppose हो रहे हैं, तो जब magnet पास आएगा, तो coil और magnet एक दुस्रे को repel करते हैं, when magnet moves away from the coil, there is an attraction, उसको भी oppose करता है, induced current, so whether we have to bring the magnet closer to the coil, or we have to take it away, in both cases, motion of the magnet is opposed, जैसे friction, चाहे बेटा आप cycle को स्कूल को लेके जाएं, चाहे स्कूल से गर को वापिस आएं, friction ने आपको दोनों बार oppose करना है, दोनों बार आपको work करना पड़ेगा, और दोनों बार आपको energy spend करनी पड़ेगी, so electrical current बनाने के लिए mechanical work करना पड़ता है, यानि कि mechanical energy दो और electrical energy low, so which is basically conversion of mechanical energy into electrical energy, इसलिए वही तो law of energy conservation जो है, उसका law यही तो है ना, energy नहीं generate नहीं कर सकते, energy को एक form से दूसरी form में convert कर सकते हैं, तो यहाँ पर यही हो रहा है, mechanical work आपको करना पड़ रहा है, mechanical energy आप spend करोगे, magnet को उपर नीचे, उपर नीचे करने के लिए, तब भी galvanometer में continuous current आएगा, तो mechanical energy spend करो, electrical energy ले लो, energy को एक form से दूसरी form में convert करना पड़ेगा, इनी magnets को move करने के लिए, बाक्रे डैम पे जो पानी में potential energy store है, उसको kinetic energy में change करते हैं, kinetic energy से, वो magnets हैं, उनको move करेंगे, तांके current बने, so we need some energy, mechanical energy, तब ही वो electrical में change होगी, तो scooter motorcycle में जो engine है, वो energy देता है, mechanical, उसको हम electrical में change कर लेते हैं, या फिर cycle में भी किसी किसी ने dynamo लगा रखा होता है, जो army वाले बंदे हैं, उनको पता होगा किसी किसी के पास शायद होगा, cycle पे एक light लगी होती है, और उसमें एक dynamo लगा होता है, तो वो dynamo लेकिन गुमाना पड़ेगा, उसको tire किसा टच कर देते हैं, tire गुमेंगा, तो dynamo गुमेंगा, तो magnets मूब करेंगे, मूब करेंगे तो बेटा क्रंट बनेगा, क्रंट बनेगा, light जलेगी, तो basically mechanical energy देनी पड़ेगी, electrical energy को लेने के लिए, चलिए, अब बेटा बहुत important topic मैंने बोला था, derivation of faraday's law हमने करनी है, और इस पे based कुछ equations आएंगी, वो numericals में use होंगी, तो इसके लिए पहले हम assume करेंगे five star मैंने लगा दिया, question is going to be very very important, आप एक काम करना मेरे साथ साथ बिटाना, जैसे मैं बोल रहा हूं, diagram भी आप ड्रॉ कर लेंगे, क्योंकि मेरा तो computerized है, थोड़ा अच्छा बने हुआ हुआ है, आप भी slowly, मतलब बना लिजे इसको, तो ये है, crosses मतलब एक uniform magnetic field into the paper, crosses draw कर दिए, ये एक rod है, U-shape का copper का बना हुआ, conductor का बना हुआ क्या सकते हैं, इसके ऊपर touch करते हुए, हम एक और conducting rod, left से right को move करते जाएंगे, इसको touch करते हुए, यानि ये वाला point जो है, वो नीचे इदर touch कर रहा है, और ये वाला point इदर नीचे touch करता है, इसको touch करते करते हमने, आगे को लेके जाना है, चलिए, अब आप जानते हैं के conductor के अंदर होते हैं, बहुत सारे electrons, ये connector तो खड़ा है नीचे वाला ना, ये तो नहीं चल रहा, जो ये connector ऊपर है, इसकी बात कर रहा हूँ, ये connector right को move करेगा, तो इसके अंदर जो present electrons हैं, वो भी right को move करेंगे, तो जड़ा सोच के बताइए, अगर एक conductor, ये electrons, right hand side को move करेंगे, मैं दुबारा दिखा रहा हूँ properly, negative charge है, electrons हैं इसके अंदर, उनको हम velocity V से अगर right hand side को लेके जाएं, और magnetic field है into the paper, तो आप अब लगाए, flaming's left hand rule, अपना four finger screen के तरफ अंदर को point करें, four finger को अंदर को point करो, central finger को right hand side को point करो, देखो जड़ा direction of force किदर को आता है, thumb किदर को point कर रहा है, thumb point कर रहा है आपका उपर की ओर, बहुत अच्छे, y-axis के along कहना चारू, इसको y-axis कहा देते हैं, इसको हम x-axis कहा देते हैं, velocity x-axis के along है, thumb आपका positive y के along point कर रहा है, ओके, अब जड़ा द्यान से सुनो, मैंने आपको बार-बार बोला, जो thumb से ना force निकलता है, वो निकलता है positive charge पे, अगर electrons की जगापे ना कोई positive charge proton move करता ना right hand side को, तो जो force है वो upwards आनी थी thumb के along, बट हमने यहां पे electrons की बात करने हैं, electron पे charge है negative, electron पे जो force है वो आएगा negative y के along, यानि की downward direction में, दुबार फिर समझो, अपने left hand का four finger, central finger, thumb, इनको mutually perpendicular stretch करो, cross मतलब field है into the paper, तो अंदर की तरफ को आप four finger को set कर लो, four finger अंदर की तरफ को हो गई, अब अपनी central finger को right hand side को रखो, positive x axis के along, तो जो thumb है वो point करेगा upwards, यानि force on positive charge होगी upward in direction, negative charge में force लगेगा in downward direction, तो यहाँ पे जो electrons हैं, उन electrons पे एक downward force लगेगा, velocity right hand side को, v equal dx by dt, और यहाँ पे जो electrons हैं, इसको थोड़ा सा हमें shift करना पड़ेगा left hand side को, चलो आप diagram जड़ा सही कर ले न, यह conductor थोड़ा सा न, animation में ज़्यादा आगे चला गया, मैं काम करता हूँ, थोड़ा नए सिरे से draw कर देता हूँ, तो यह conductor जब यहाँ पहुंचा हुआ था, ऐसे, तो इसके अंदर जो electrons हैं, उन electrons को जब हम right को move करेंगे, तो इन electrons पे एक downward force लगेगा, मैंने downward दिखाया न, अभी, हाँ, उससे क्या होगा, जड़ा इदर देखिए, right hand side पे आज़ा, बेटा, electron न, अभी तो मैंने यह नीचे connector यूज किया हुआ है, मालो नीचे वाला connector नहीं होता, जो यह U-shape का है, यह connector अगर नहीं होता, तो जैसे जैसे electrons नीचे की तरफ आएंगे, तो यहाँ पे minus minus charge इकठा हो जाएगा, और जिस जगा को electrons छोड़ के आएंगे, वहाँ पे positive positive charge आजाएगा, तो इस conductor के across एक potential difference बन जाएगा, कुछ volts बन जाएंगे, due to transfer of negative charge electrons in downward direction, उसी को बोलते हैं induced EMF, यही निकालने जा रहे हैं कि कितने volts develop होंगे, और इसके लिए एक और और नाम भी है, बी केरफुल, कभी-कभी हम यह वाला नाम यूज़ करते हैं, इसको बोलते हैं emotional EMF, बेटा सही से प्रनाउस करना, emotional EMF, emotional नहीं है, emotional, जब एक conductor को हम magnetic field में move करते हैं, तो उसके across एक voltage develop हो जाता है, due to motion of the conductor, उस voltage develop to go, induced EMF developed को बोलना है, emotional EMF, तो emotional EMF is potential difference, induced EMF, which has developed across the conductor due to its motion in magnetic field, उसके लिए word यूज़ करेंगे, emotional EMF, ओके मैं extra ink कर रहा हूं, race, यह समझा आगे आपको step, कि जब electrons को, conductor को हम move करेंगे towards right hand side, तो इसके electron भी साथ साथ में जाएंगे towards right, उसके कारण यहाँ पे electrons का movement होगा, downward direction में, और इस conductor के across कुछ potential difference developed हो जाएगा, वो ही हमने निकालना है, और उसी से अपना faraday's law भी निकलाएगा, ओके, extra ink कर रहा हूं, race, और यहाँ पे draw कर रहा हूँ, मैं conductor का निया location, conductor जो है, वो कुछ distance cover करके, यहाँ पे पहुंच चुका है, यह थोड़ा आगे निकल गया मेरे से, animation में कुछ problem आ गई है, कोई बात नहीं, आप समझ जाएंगे, तो यह जो electrons हैं, इन्होंने नीचे को आना, देखो बड़ा, नीचे को आ गया न, force downward लगेगा, ओके, तो जिस velocity के साथ, conductor के अंदर, electrons move करते हैं, जिससे current चलता है, उस velocity का नाम रखा था हमने कुछ, that velocity we had called drift velocity, बेटा, दो velocities है, यह जो हमने लिखा है, V equal to dx by dt, यह है conductor की velocity, connector को हम right hand side को velocity V से लेके आ रहे हैं, उसके कारण electrons पे एक downward force लगा, और electron नीचे को चलना शुरू हो गए, उस velocity को हमने बोला drift velocity, और इसको हमने नीचे एक और U-shaped conductor से जोड रखा है, अगर नहीं जोडेंगे, उस case में क्या होगा, सिर्फ volt develop होंगे, current नहीं चल पाएगा, नीचे की तरफ negative negative electrons आके accumulate हो जाएंगे, ऊपर deficiency of electrons हो जाएगी वहाँ पर positive voltage आ जाएगा, तो एक तरह का बेटा जैसे battery होती है, battery का एक एंड positive होता है, तो ये भी एक तरह का cell जैसा role play करेगा, कि एक एंड positive एक एंड negative, हाँ अगर connection दे देंगे, यहाँ पे कोई आप resistance वरा लगा दोगे, तो current भी चल पड़ता है cell के साथ, वो ही यहाँ भी है, इसके cross यहाँ पे plus induce हो गया है, यहाँ पे negative आ गया है, तो अगर आप इसको connect करेंगे नीचे जो connector हमने ड्रॉ किया है copper shade का, तो पेटा इसमें crunch चलेगा, current यानि इदर को current आएगा, प्लस से माइनस की और, current flows from positive of the battery to negative of the battery, current इदर को आएगा, but electron आपको पता है न, current के against होते हैं, तो जो electrons नीचे को आ रहे थे, यह मैं double arrow वाला ड्रॉ कर रहा हूं, यह electrons का direction है, electron यहाँ पे नीचे को आए, यहाँ पे वो electron left को गए, देख लो, चेक कर लो, current से विर्कुल उटा है, यहाँ से वो electrons upwards गए, double वाला arrow electron का motion है, और यहाँ पे वो electron right को आए, electrons का motion जो है, वो मानों in clockwise direction, electron का motion is in clockwise direction, और जो current flow हो रहा है, वो flow होगा in anti-clockwise direction, conductor के अंदर अंदर, चलिए, यह तो थोड़े brief points से हमने लेकिन यह सारा कुछ ना, derivation में नहीं लिखना, लेकिन आपको समझाना था मैंने, यह process है क्या, दुबारा फिर देखो, जैसे जैसे यह conductor right को move हुआ, जो इसके अंदर electrons है, हमने planning left-hand rule से निकाला, उन पे एक force लगेगा downwards, तो उस downward force ही कारण, electrons नीचे को push होंगे, हमें निकालना है कि उन electrons के movement से, यहाँ पे जो positive charge आया, यहाँ पे जो negative charge आया, उससे कितने volt develop हुए, उसी को बोलना है induced EMF, चलिए, तो देखते हैं, तो यह distance जो cover किया connector ने time dt में, velocity dx by dt है न, dt time में जो distance cover हुआ right hand side को, उसको हम dx लिख लेते हैं, और यह connector की length को हम small l लिख लेते हैं, length of connector small l, distance जो connector ने cover किया time dt में उसको लिखना है, dx, electron जिस velocity से move करेंगे across the conductor उसको बोलना है drift velocity, और यह जो electrons की downward velocity है, electrons are moving downward, देखो electron के दो motion हैं, दुबारा ध्यान से सुनो, एक तो यह electron जो हैं वो left से right आ रहे हैं, जैसे connector right को move करेंगा, उसके कारण electron को downward force लगा, force लगा तो नीचे को एक motion मिल गया, उस motion के कारण current चल रहा है, और उस current carrying speed को हम बोलते हैं drift velocity, अब एक motion क्योंकर नीचे को भी शुरू हो गया electron का, downward जो motion शुरू हुआ, उसके कारण force कि दर लगेगा, ध्यान से देखो फिर से, four finger बेटा सेट करो अंदर की तरफ, crosses means magnetic field into, central finger को सेट करो downwards, along negative y axis, चेक करो जरा, thumb की तर को point कर रहा है, right hand side को बहुत अच्छे बेटा, four finger into the paper, into the screen, central finger downwards, along the direction of drift velocity, thumb point कर रहा है, left hand का, right hand side को, but वो होता है, force on positive charge, हमारा charge है negative, तो हमारा force right को ना लगके, left को लगेगा, कितना लगेगा, उसके लिए, Lorentz formula था, QV cross B, तो QV यार्ट्रॉन का charge, E, velocity electron की drift velocity, VD, into magnetic field B, into यहाँ पर sin theta भी होता है, बटा, बट sin theta चेक करेंगे, magnetic field है into the paper, velocity है downwards, तो इन दोनों में, magnetic field में और velocity में कितना angle, 90 degree, तो यहाँ पर sin 90 भी आएगा, sin 90 equal to 1, तो जो backward force लगी electron पे, forces दो है, एक force थी, जोब connector right को move हुआ, तो electrons को एक downward force लगा, उससे electron नीचे जाने लग गया, उस velocity को हमने drift velocity लिख दिया, drift velocity से जोब एक्टरॉन नीचे आया, तो flaming is left hand rule से हमने निकाला, कि एक force और लगेगा electron पे, पीछे की गोड़ा, तो ये तो एक electron था, electron लेकिन एक नहीं है, the number जो है, वो तो जाता है, एवो गेटरो नंबर के size का, electron बहुत सारे हैं, सभी पे पीछे, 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 पीछे force लगेगा, तो वो ही अभी हम lenses rule की बात कर रहे थे, conductor को right hand side को हम खीचना जाते हैं, जो induced current है, उसके कारण एक force पीछे को develop हो गया, तो वो force conductor को चलने से रोकेगा, और उसी के against हमने force लगाना है, यानि mechanical work करना है, ताके electrical energy बनती रहे, ये तो एक electron पे force है ना, पीछे को, ऐसे बहुत सारे electrons है, हर एक पे force पीछे को, पीछे को, पीछे को लगेगा, उन सभी forces को overcome करने के लिए, हमें आगे को force apply करना पड़ेगा, ताके इस conductor को हम चलता रख सके, ओके, अब आते हैं, potential difference निकालना है, दीरे-दीर चलूँगा, derivation में बहुत सारे points हैं, simple हैं, और वीडियो इसलिए record किया जा रहा है, ताके आप दुबारा इसको फिर से, जितनी मर्जी बार चाहें, कर सके, वीडियो इस very very important, और इसकी understanding भी बहुत जुरूरी है, इस पे based question numerical आएंगे, फॉर्मूले simple हैं, बहु कुल, फॉर्मूले तंग नहीं करेंगे आपको, derivation में, आपको दो बार, faraday's, sorry, sorry, flaming's left hand rule use करना पड़ गया, ओके, तो start करते हैं, बैटा, तो थोड़ा सा work, जो एक electron पे करना पड़ा, एक electron को हम, जब distance dx से right को shift करेंगे, क्योंकि electron पेना, force लगता पीछे को, evd into b, तो इतना force आपको आगे लगाना पड़ेगा, ताके electron कीज़ के, आप distance dx से इधर shift करें, right को, तो आपने जो force लगाना है, जैसे बैटा gravity का force होता है, एक object पे mg नीचे को, तो अगर आपने object ऊपर खीजना है, तो आप उपर को force mg लगाओगे, अगर उसको constant speed पे खीजना है तो, इतना ही force आपको right hand side को आगे लगाना है, वो force आ गया, force को displacement से multiply कर दिया, वर्क आ गया, अब यहाँ पे एक छोटा सा step है, हमने, इसको, vd को, drift velocity को, drift velocity थी across the length of the conductor, length को हमने L लिखा था, तो पूरा distance L को तो L लिखेंगे, लेकिन छोटे से distance को DL लिख देंगे, तो DL distance जो है, उसको cover करने में अगर time dt लगा, तो drift velocity को हम DL by dt लिखेंगे, drift velocity equal to small distance cover DL, divide by dt, अब trick के आँ पे यह है कि आपने न, DT को right hand side पे, DX के नीजे shift कर देना है, देखो जरा, यह DT उठाके हम इदर ले गए, DX distance cover हुआ था, during time dt, और DX by dt को क्या लिखा हुआ है हमने, very nice, V लिखा हुआ है, तो इसको मैंने V डाल दिया, तो यह थोड़ा सा work आ गया, जो की, एक electron को distance DX cover कराने में हुआ, बड़ चेक कर रहिए, आप DX जो है, वो यहाँ पे DL बन चुका है, यानि कि distance DL cover करने में, across the length of conductor, छोटा सा length, DL cover करने में कितना work हुआ, वो बन गया बटाई, अब आपको याद है, चेप्टर लेक्टर स्टेटिक्स, EMF, पोटेंशिल दिफरेंस का देफिनिशन था, पोटेंशिल दिफरेंस बिट्विन टू पॉइंट्स, इस वर्क दन इन शिफ्टिंग, वान कूलम चार्ज, फ्रॉम वान पॉइंट टू अनदर, तो हमने देखना है कि, इलेक्टरोन को डिस्टेंस डी एक्स के लिए, डी अल के लिए तो वर्क करना पड़ा, E, B, V, D, L, अगर पूरी लेंथ कवर करानी होती, कन्डेक्टर की, तो कितना वर्क करना पड़ता, उसके लिए इसको बेटा, इंटिग्रेट कर दीजिए, इंटिग्रेशन में, E बाहर आएगा, मेग्नेटिक फिल्ड यूनिफॉर्म में, वो भी बाहर आएगा, इसको कॉंस्टेंट विलस्टी से हमने राइट एंड साइट को लेके आना है, वो भी बाहर आ जाएगा, तो सिर्फ DLDL, इंटिग्रेशन याद है ना आपको, इंटिग्रेशन मींज एडिशन, तो हमें ये वाला DL, ये वाला DL, ये वाला DL, ये DLDL, DL सारे हमें एड करने है, तो E, B, V आ गया बाहर, DLDL एड किया, वरी सिंपल, L निकला आया, कोई लंबा चोड़ा काम नहीं है, कोई वेक्टर नहीं है, बस एक फ्लेमिंग्स, लेफ्ट हैंड रूल, दो बर अप्लाई करना है, वर्क, जो इस इलेक्टरोन को, डिस्टेंस, डी एक्स में, शिफ्ट करने के लिए करना पड़ा, फोर्स इंटू डिस्प्लेस्मेंट, ट्रिक हमने क्या प्ले किया, डिफ्ट वेलोस्टी को हमने, क्योंकि डिफ्ट वेलोस्टी जो है न, अक्रॉस दे लेंथ अप्टर है, छोटा सा डिस्टेंस, डी एल कवर करने में, जो टाइम लगा वो डी टी था, तो डिफ्ट वेलोस्टी को डी एल बाई डी टी लिखा, डी टी को हमने शिफ्ट कर दिया, डी टी के नीचे, डी एक्स के नीचे, डी एक्स बाई डी टी, वो है वेलोस्टी अलाउंग राइट हैंड साइड, क्नेक्टर की वेलोस्टी, तो dx by dt को velocity connector लिख दिया तो ये बन गया work done in shifting the electron by small distance dl हमने निकालना है कि सारा distance l cover करने में कितना work हुआ उसके लिए integration e बाहर, b बाहर, vb बाहर, dl dl integration means addition होता है बहुत बार मैं बोल चुका हूँ very easy step तो ये सारे छोड़े छोड़े dl dl length add करने हैं तो l आ गया अब मुझे work तो निकलाया potential difference निकालने के लिए induced emf निकालने के लिए हमें work done per unit charge चाहिए तो so easy unitary method e coolant charge को electronic charge को move करने के लिए work करना पड़ा e b v l तो बेटा unit charge पे कितना work होगा divide by e कर दो इसको e से e हो गया cancel तो पहला important formula आज की derivation का answer नहीं आया अभी बड़ यह formula important है b v l यानि किसी conductor को जिसका length है l उसको अगर magnetic field b में move करेंगे with velocity v v है conductor की velocity एक conductor length l का उसको velocity v से move करेंगे magnetic field में with velocity v and in a uniform magnetic field b उसके across जो voltage develop होगा emf बनेगा induced emf उसका formula learn कर लिजिए magnetic field into velocity into length of the conductor जिसका नाम मैंने अभी आपको बताया emotional emf ओके यह एक formula है अब यह formula किन cases में apply होना है अब ज़्यान से देखिए तीन चीजें आपसमें यहां पर right angle पे है length of the conductor जो है वो मैंने paper पे draw की है और वो y-axis के along है is it conductor का length y-axis के along है conductor की जो velocity वो right hand side को है x-axis के along है velocity और length में angle कितना हो गया 90 degree length y-axis के along velocity x-axis के along और magnetic field है into the paper तो यह तीनों चीजें आपसमें right angle पे हैं तो यह formula लगता है जब हमें निकालना पड़ेगा एक arrow plane बेटा ध्यान से देखिए arrow plane की velocity होती है along horizontal और arrow plane का यह जो wings का span है wings span बोलते है इसको यह conductor की length है इसी तरह का case है बेटा conductor की length is wings span of an airplane wings span कहना है इसको wings span यानि wings कितनी जगा में फैले हुए हैं और अर्थ का पीछे हमने magnetic field पड़ा उसका एक horizontal component था याद आगया होगा एक vertical component यह है बी वर्टिकल ओफ अर्थ वी लगाया वर्टिकल के लिए magnetic field ओफ अर्थ का वर्टिकल कंपोनेंट और यह हो गई plane की विलस्टी आगे को चेक करो तीनों चीज राइट अंगल पे है लैंथ wings span का plane की विलस्टी और अर्थ का magnetic field का वर्टिकल पार्ट तीनों राइट अंगल पे है तो question आता exam में के इसके wings span के across कितने वोल्ट induced हुए कुछ नहीं करना आपने लैंथ को मीटर में पूट करना है velocity plane की जो है उसको मीटर पर second पूट कर देना और अर्थ का magnetic field का vertical component अगर दिया है तो बहुत अच्छा है नहीं दिया है तो निकालना असानी है आपने दो formula किये हुए है B vertical was equal to B total into sine of angle of dip याद आगे होगा नहीं याद तो एक बार जो magnetic elements of earth's magnetic field है वो पढ़ दीजिए समझा जाएगा B vertical equal to total field of earth into sine of angle of dip अगर B vertical दिया है तो सीधा पूट कर देना numerical में use होना अभी हमारा answer नहीं आया answer अभी आना है क्योंकि Faradis law क्या था induced EMF equal to d5 by dt तो मुझे d5 by dt देख जाना है अभी यह एक formula है लेकिन formula जो बीच में आया यह भी हमारे काम का है numerical में use होगा very important formula अब थोड़ा सा आगे बढ़ाते है derivation को वी को हम dx by dt लिख सकते है ना वी को dx by dt लिख दिया अब length of the conductor check करो जरा L into dx length into breadth होता है equal to area करसर देख रहे हैं आप laser beam length of the conductor into distance moved L into breadth यह बटा area हो गया इसको area ना लिखके हम लिखेंगे इसको da increase in area ऐसा क्यों इतना area बटा पहले भी था जो conductor यहां पे था यह area मान लो है 5 meter square फिर हमारा conductor यहां पहुंच गया तो यह area हो गया 15 meter square तो यह वाला कितना हुआ यह 10 है very nice very nice निया area 15 हो गया 5 पहले भी था यह वाला 5 था बेटा 15 में से 5 छोड़ दिया तो यह निया area आ गया जो अभी अभी बना है अभी अभी increase हुआ है 5 तो पहले भी था अब 15 हुआ तो यह वाला area अगर 10 है तो 10 को बोलेंगे increase in area इसको लिखेंगे हम da da by dt area covered per second by the connector यह connector जब right hand side को move हुआ इसने कुछ area cover कर दिया वो area है da area covered per second da by dt यह दूसरा formula है जो induced EMF के लिए use होगा अब कौन से situation में use होगा वो है बेटा दूसरा जो टाइप है इसका numerical का वो है कि अगर एक cycle का wheel गूमता है यह cycle wheel आपके सामने आ गया जब यह wheel rotate करेगा तो wheel के अगर spokes जो है जो cycle के ना पहिए के जो तार है अगर उनका length है L तो एक round में cover करेगा wheel pi r square यादि pi l square एक चकर में इस wire ने जो area describe करना है वो circle का यह area होगा circle का area होता पाई r square तो मैंने pi l square लिख दिया और एक चकर पूरा करने में जो time लगता है उसको क्या बोलते है time period तो area covered by time taken को मैंने लिख दिया area of the circle divided by time period ती ओके इसको अगर मैं two से multiply two से divide कर दूँ चेक करो जड़ा two से multiply two से divide two pi by time period कुछ होता है कई बार कर लिए बटा हमने two pi by time period उसको omega लिखते है very nice तो यह दूसरा important formula हो गया जो की आपने लगाना है अगर आपको पूछा कि cycle जो wheel है उसके spokes के across wires के across कितने वोल्ट का EMF induced होगा उसके लिए formula रहेगा बी omega L square by two omega का value निकाल ले ना पिछे वने formula किया हुए बहुत सारे relation थे ना omega के छे relation थे 2 pi by time period, 2 pi into frequency, 2 pi into rotations per second और एक थर्ट 2 pi into rotations per minute by 60 उन में से कोई भी लगाना omega आ जाएगा और spokes का length question में दिया होगा magnetic field का value दिया होगा formula याद है तो just values बूट करनी है answer आ गया अभी तक मैंने दो formula बता दिए very important aeroplane हो या कुछ rod हो जो magnetic field में move कर रही है उसके cross कितने volt induced होंगे magnetic field का strength into velocity of the conductor into length of the conductor अगर cycle के across जो spokes हैं उनके cross कितने volt induced होए तो लगेगा B omega L square by 2 अब हम आते हैं final answer पे अपने तो क्योंके मुझे ultimate लिखना था d5 by dt क्योंके magnetic field यहां पे सबी जगा था constant constant को differentiation में integration में अंदर भी ले जा सकते हैं बाहर भी ला सकते हैं तो मैं इस B को ले जा रहा हूं अंदर बी अंदर चला गया तो D by dt of B into A अब जहां से chapter शुरू किया था हमने area को अगर हम magnetic field से dot करें electrostatics में था ना E dot ds that was electric flux B को area से dot करेंगे तो magnetic flux आएगा तो B dot A को आप लिखेंगे magnetic flux B into A को magnetic flux तो यही तो प्रूब करना था induced EMF equal to D by dt of magnetic flux यानि कि Faraday's law derive हो गया माइनस sign वह बताया था मैंने आपको कि वह तो लेंजिज लॉके according आता है तो वह इस derivation का part नहीं है वह direction of induced EMF के लिए है चलो अब एक काम करो मैं extra ink erase कर देता हूं जस्ट आपने क्या काम करना है आपने ना conductor को note down कर लो प्रॉपर लिजड़ा इसको conductor थोड़ा सा मेरा आगे shift हो गया आप conductor को यहां पे ड्रॉप करेंगे के conductor distance dx कवर करके यहां पहुंच गया आप यहां पे ड्रॉप करेंगे यह वाला रैड वाला केस अमिट कर देंगे conductor आपका यहां पहुंच चुका है चलिए यह derivation अगर एक्जाम में आती है तो three marks की आएगी एरो प्लेन ड्रॉप कर लो side में एरो प्लेन को side में ड्रॉप कर लो एरो प्लेन आपने derivation में नहीं ड्रॉप करना derivation का पार्ट नहीं है बट मुझे बताना था कि यह formula जो है वह एरो प्लेन के across कितने वोल्ट इंड्यूस वे उसमें यूज होगा और यह जो formula है B omega L square यह cycle wheel के लिए यूज होगा इनको side में आप draw कर लेना और formula लिख देना कुछ बच्चे काफी अच्छे हैं अपने वह formula book maintain करते हैं तो formula book में add कर देना induced EMF कभी भी निकालना हो तो d5 by dt cycle spokes के across कितने वोल्ट induced हुए तो formula लगना है B omega L square by 2 aeroplane के wingspan numerical बड़ा clear cut होगा कोई confusion नहीं होगी aeroplane वाला question आ गया तो BVL cycle की तार वाला question आ गया तो B omega L square by 2 और अगर आपको last जैसे मैंने lecture में बताया कि अगर magnetic flux दिया होगा तो उसको d5 by dt कर दो और पूछा होगा कि इस time पे निकाल दो EMF induced कितना है तो उसमें T का value डाल दो तो तीनो formula important है numerical में सारे के सारे यूज होंगे और derivation itself is important three marks का पीटा question इस पे आता है एक बाद वीडियो को pause करके पहले derivation note down कर लो मैं अब rub करके सारा कुछ extra questions पे shift होता हूँ तो questions में पहला question है NCRT book से एक wheel है cycle wheel वही जिसमें 10 metallic spokes है question board exam में 3 बार आ चुका है बेटा with different data cycle का wheel है उसको हम magnetic field में गुमा रहे हैं उसमें 10 wires है और spokes की length है 0.5 meter each उसको rotate किया 120 revolutions per minute 120 rpm पे in a plane normal to horizontal component of earth's magnetic field पीछे बताना बूल गया मैं जो earth जो magnetic field है ना उसको connector का motion है वो right angle पे होना चाहिए तो इसमें बेटा cycle का पईया जब चलता है आप जानते हैं वो चलता है vertical plane में और earth का जो horizontal component है वो cycle के plane of motion को right angle पे होगा जो cycle का wheel है उसका plane तो आपका screen है जो आपको नजर आ रहा है mobile के computer पे और field मैंने draw कर दिया into the paper तो यह जो मैंने crosses draw किये इनका direction basically अगर आप देखेंगे actual में तो यह horizontal हो गया ना बेटा उसको टेसला में change करना पड़ेगा उसके लिए question में दिया हुआ है कि एक गॉस को 10 power minus 4 टेसला ले लो speed omega उसके लिए 120 revolution पर minute spokes का length जिसको हमने L लिखा था वो 0.5 meter दिया हुआ है number of spokes matter नहीं करता इसको आपने use नहीं करना यह answer का part नहीं है बस आपको लगाना है formula B omega L square by 2 by 2 मतलब half अब बात बची के omega का value क्या आएगा omega जो है वह आपको बताया गया था revolution पर minute से कैसे निकालना है तू पाई इंटू revolution पर minute rpm by 60 करना बहुता है बिटा rpm by 60 तो यह cancel होगा बिटा टू पे टू इंटू हो जाएगा 4 पाई तो magnetic field को point four गॉस था ना point four गॉस को टेसला बनाने के लिए इंटू 10 पा माइनस 4 जो L का square करना था उसमें point five का square कर दिया rest is calculation वह solve कर लेना अपने आप तो यह induced EMF आगया एक वायर के across अब एक पर बोर्ड एक्जाम में question यह भी आया कि क्या number of spokes matter करती है ncrd book में लिखा हो है मैंने सेंटर में मालो positive charge आना है और end पर आना है negative charge अगली spoke में भी center पर positive end पर negative उसके अगली में भी center पर positive end में negative तो बटा अगर कई सारे cells के plus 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 से कठे कर लोगे minus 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 से कठे कर लोगे उसको बोलते है parallel combination देखना एक cell लगा दिया बेटा दूसरा cell भी लगा दिया तीसरा भी लगा दिया इन सभी cells का plus plus आपने एक ही जगा जोड दिया minus minus एक ही जगा जोड दिया तो parallel combination में क्या चीज़ सेम होता है voltage तो बेटा अगर एक cell 5 volt का है ना तो यह combination भी पूरा 5 volt का ही है तो number of cells कितने लगाए उससे कोई फर्क नहीं पढ़ता बेटा 5 volt ही रहेंगे तो यहां पे हर जो स्पोक है वो एक तरह का एक cell है तो हर स्पोक के across सेम voltage है वो सभी voltage जो है पहले में लगे हुए हैं तो कितने लगाए उसका कोई फर्क नहीं पढ़ता तो जितने मर्जी स्पोक्स हो चाहिए पूरी की पूरी डैंस डिस्क हो बहुत सरी तार लगा दिया आपने तो भी induced EMF सेम ही रहना है तो question आ चुक है board exam में अगर number of spokes बढ़ा दें तो induced EMF पे क्या फर्क पढ़ेगा कोई फर्क नहीं पढ़ेगा चलिए question को along with question and answer दोनों note करने है दो question अभी और कराऊंगा आपको फिरम वीडियो को close करेंगे दो question और है छोटे-छोटे है not big question चलिए आगे चलते हैं मिटा एक्स्ट्र कर देते हैं आपने पॉस करके note-down कर लेना है मुझे तो आगे चलना है तांके बच्चों का time waste ना हो दो question कराऊंगा 2008 में आया एक jet plane है जो की वैस्ट की ओर जा रहा था 450 मीटर पर सेकिंड से board exam में आ चुक है 2008 में इफ horizontal component of earth's magnetic field आपको horizontal component दिया है 4 into 10 power minus 4 Tesla angle of dip भी दिया है जिन बच्चों ने magnetic elements of earth कर रखा है उनको समझ आ गया होगा हमें चाहिए vertical component दिया है horizontal component तो find the induced EMF between the ends of the wings having a wing span of 30 meter तो very simple पीछे आजो एक बज़रा पीछे मैंने formula बताया कि जो wings span है उसको आपने लिखना है L velocity of the plane को meter per second में और एक earth के field का हमें vertical component चाहिए तीनों को बस multiply करो B V into L और answer आ जाएगा तो चेक करो induced DMF B vertical into length into V लेकिन vertical component निकालने के लिए horizontal से निकालना मिटा आपने दुबारा बताया तो एक बार फिर से अगर हमें earth का total field given हो B angle of dip given हो angle of dip को delta लखते थे अगर तो B horizontal निकालना है तो वो B total into cos theta होता है B vertical निकालना है तो वो B total into sin delta होता है बट आपको vertical नहीं दिया आपको total field भी नहीं दिया आपको दिया है horizontal component तो इस triangle में check करो जरा यह बटा vertical component है यह horizontal component है और यह angle है अगर perpendicular निकालना हो यह side perpendicular है यह side है base तो बटा base को use करके perpendicular निकालना हो तो 10 delta आएगा आपको B horizontal दिया है तो यहाँ पे B horizontal BH into 10 delta B horizontal का value 4 into 10 power minus 6 10 of angle of dip 10 30 1 by root 3 into length of wingspan 30 meter और plane की velocity और स्टियोरी मीटर पर सेकिंड में बाकी करना है multiply और कोई पंगानी है question में तू माक्सा question था अगला question 2019 का यह अपने आप करोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा reason being वही number of spokes दिये हुए है एक spoke का length दिया हुए अभी कराके हैटा हूँ same आपको सारा 120 rpm दिये हुए है और अर्थ का जो total